IQ की बात को हम आगे बढ़ाते हैं। Welcome back. IQ is the measure of intelligence that takes into account a child's mental and chronological age. तो जो मेंटल एज होती है it's divided by chronological age multiply by hundred, तो आपका IQ लेवल आ जाएगा। मेंटल एज वो होती है जब आप कोर्स सॉल्व करते हैं, जैसे हमने पहले देखा तीस लेवल होते हैं, जितने क्वेश्चन आप सॉल्व करते हैं उसके हिसाब से यहाँ पे नंबर आपका बढ़ता चले जाता है। क्रोनोलॉजिकल एज आपकी एक्चुअल एज होती है। इसका मतलब अगर आपकी मेंटल एज और क्रोनोलॉजिकल एज बराबर होगी तो आपका IQ लेवल हंड्रेड आएगा। हंड्रेड से नीचे बेसिकली आता है तो आपका IQ लेवल एवरेज के मुकाबले में कम होता है, हंड्रेड से ऊपर आता है तो एवरेज के मुकाबले में आपका IQ लेवल ज़्यादा होता है। People whose mental age is equal to their chronological age will always have an IQ of hundred. If chronological age exceed mental age, below average intelligence. If the mental age exceed the chronological age, it means above average intelligence. तो ये इस किस्म का इसका बेल शेप कर्व बनता है, जिसमें आप देखें कि तकरीबन हमारे पास 50% जो लोग होते हैं उनका IQ लेवल हंड्रेड होता है। तेरह फीसद लोग ऐसे होते हैं जिनका IQ लेवल एक सौ सोलह से एक सौ बत्तीस के बीच में होता है। दो परसेंट ऐसे लोग होते हैं आइंस्टाइन लेवल के जिसका IQ लेवल एक सौ अड़तालीस या उससे ज़्यादा होता है। तो जो एवरेज स्कोर हमारे पास आता है that's between eighty four and one hundred sixteen. जो वेरी सुपीरियर इंटेलिजेंस या जिनको हम गिफ्टेड स्टूडेंट्स कहते हैं, जैसे हमने पीछे भी अभी पढ़ा कि स्कूल के अंदर दाखिले होते हैं गिफ्टेड स्टूडेंट्स के अमेरिका में, उनका IQ लेवल एक सौ तीस से ज़्यादा आता है। सुपीरियर इंटेलिजेंस वाले वो लोग होते हैं जिनका IQ लेवल एक सौ बीस से एक सौ उनतीस के दरमियान हो। हाई एवरेज इंटेलिजेंस वाले एक सौ दस से एक सौ उन्नीस के दरमियान, एवरेज इंटेलिजेंस वाले नब्बे से एक सौ नौ के दरमियान, लो एवरेज वाले eighty to eighty nine, border line intellectual functioning वाले seventy to seventy, seventy one to seventy nine, mild mental retardation, बहुत ही अजीब टर्म उन्होंने यूज़ की है, fifty five to seventy, moderate retardation forty to fifty four, severe mental retardation twenty five to thirty nine. हम ऑटिस्टिक चाइल्ड की जो बात करते हैं वो यहाँ इस रेंज में कहीं आते हैं, and profound mental retardation below twenty five होते हैं। ये तमाम के तमाम जो टेस्ट डेवलप किए गए थे, ओरिजिनल इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था कि बच्चा स्कूल में किस तरीके से परफॉर्म करेगा। इसको हम विजुअली देख लेते हैं। यहाँ आपको देख रहे हैं कि कितने परसेंट लोग हमारे पास हैं जिनका स्कोर, एवरेज स्कोर हमारे पास नब्बे से सौ तक है, और वेरी सुपीरियर हमारे पास आइंस्टाइन लेवल का जो है वो एक सौ चालीस से एक सौ साठ के बीच के अंदर है। IQ टेस्ट के अंदर जो क्वेश्चंस हमारे पास आते हैं उनकी मुख्तलिफ टाइप्स होती हैं। उसमें मैथमेटिकल मेटाफोर्स होते हैं, एनालॉजीज होती हैं, वर्बल एनालॉजीज होती हैं, उसमें पैटर्न ड्रिवन होते हैं, उसमें स्पेशल पैटर्न भी होते हैं, मैथमेटिकल पैटर्न भी होते हैं, उसमें क्लासिफिकेशन के टास्क होते हैं, विजुअल इन्फॉर्मेशन हमारे पास होती है, स्पेशल इन्फॉर्मेशन हमारे पास होती है और हमारे पास लॉजिकल इन्फॉर्मेशन होती है। अब इसी बात को आगे बढ़ाएंगे और अगले लेक्चर में हम कुछ रियल IQ टेस्ट देखेंगे, क्वेश्चंस देखेंगे कि किस किस्म के असल क्वेश्चन IQ टेस्ट में आते हैं, और उसके बाद उनके ऊपर डिस्कशन करेंगे कि अगर यही क्वेश्चंस कंप्यूटर से पूछे जाएं तो उसको पे उसका जवाब किस तरीके से दे सकेगा।